Hey guys, welcome back to my channel once again. So so, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आ गई हूँ काफ़ी यूज़फुल वीडियो और आज की वीडियो में मैं दिखाने वाली हूँ राइस से related face pack, face serum and face toner. So so, यहाँ पर ये है राइस जो मैं ऑलरेडी एक दिन पहले सोक करके रख चुकी थी। इसके लिए मैंने पहले राइस लिए, उनको अच्छे से वॉश किया एंड then मैंने उसमें पानी डालकर उसको at least for twenty four hour के लिए एक कंटेनर में प्रिजर्व करके रख दिया। आगे हम जो टोनर बनाएंगे या फिर जो हम फेस पैक बनाएंगे उसमें हम इस वाटर को यूज़ करेंगे। तो शुरू कर लेते हैं हम अपने पहले स्टेप से। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है राइस पाउडर। सबसे पहले मैं two tablespoon of rice powder ले लूँगी एक बाउल में। देन मैं उसमें ऐड करूँगी rice water जो मैंने ऑलरेडी फर्मेंट करके रखा हुआ था। उस rice water को मैं इसमें ऐड करूँगी, अच्छे से इसे मिक्स करूँगी एंड यहाँ पर हमारा ये फेस पैक रेडी हो जाएगा। अब बारी आती है फेस पर अप्लाई करने की। फेस पर अप्लाई करने से पहले मैंने अपने बाल अच्छे से टाई अप कर लिए हैं और अब मैं इस फेस पैक को अपने फेस पर अप्लाई करूँगी। सो, यहाँ पर जो फेस पैक बनकर रेडी हुआ है वो मेरी स्किन की हेल्थ को बूस्टअप करेगा, मेरी स्किन को ब्राइटन अप करने में, लशियस बनाने में काफ़ी हेल्प करेगा। आप ये फेस पैक हफ्ते में दो बार भी अप्लाई कर सकते हैं, ये काफ़ी यूज़फुल रहने वाला है। नाउ अब मैंने अपना फेस वाटर से धो लिया है एंड एक लाइट से टॉवल से अच्छे से अपना फेस साफ़ कर लिया है। अब हम मूव करेंगे अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। सो नेक्स्ट स्टेप में हम अपने फेस पर अप्लाई करने वाले हैं टोनर। अब ये टोनर कहाँ से आएगा? टोनर जो मैंने ऑलरेडी राइस फर्मेंट करके रखे हुए थे उस वाटर को मैं एक्सट्रैक्ट कर लूँगी उस राइस में से और उसको फिल कर लूँगी एक स्प्रे वाली बॉटल में। स्प्रे वाली बॉटल आपको ईज़िली मार्केट में भी अवेलेबल हो जाएंगी, तो आप मार्केट से भी बाय कर सकते हो। मैंने भी यहाँ पर इस बॉटल में फ़िल कर लिया है rice water और अब मैं इस rice water को अपने फेस पर अच्छे से स्प्रे करूँगी। सो, यहाँ पर जो मैंने rice water यूज़ किया है वो मेरी स्किन को ब्राइटन अप करने में हेल्प करेगा, मेरी स्किन को सॉफ्ट करने में हेल्प करेगा, हाइपर पिगमेंटेशन में हेल्प करेगा, सन टैन रिमूव करने में हेल्प करेगा। अगर आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं है देन आप कॉटन बॉल्स को भी rice water में डिप कर कर एंड देन अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद आप इसको हार्डली टेन फिफ्टीन मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए सो दैट rice water अच्छे से आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए एंड देन उसके बाद हमें ल्यूक वार्म वाटर से अगेन अपना फेस धो लेना है। नाउ अगेन मैं अपने फेस को एक टॉवल से साफ़ कर लूँगी। अब हम मूव करते हैं थर्ड स्टेप की तरफ।
थर्ड स्टेप के लिए अब अगेन मुझे चाहिए rice water. एक बाउल में मैंने rice water ले लिया है, एलोवेरा जेल ले लिया है। यहाँ पर मैं पतंजलि का एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ। आपके पास और कोई एलोवेरा जेल है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। एंड थर्ड जो आइटम मैं ऐड करूँगी वो है यहाँ पर विटामिन ई के कैप्सूल। तो ये कैप्सूल आपको मार्केट में भी इजीली मिल जाएंगे, तो आप मार्केट से भी बाय कर सकते हो। इसकी कॉस्ट भी इतनी ज़्यादा नहीं होती है, हार्डली फोर्टी फाइव रुपीज़ का ये पूरा पैक आता है। अब मैं इस विटामिन ई के कैप्सूल को भी कट करके ऊपर से इसमें ऐड कर दूँगी। विटामिन ई के जो कैप्सूल्स होते हैं वो काफ़ी यूज़फुल होते हैं हमारी स्किन के लिए, और आप इसको डायरेक्टली भी अपनी स्किन पे अप्लाई करोगे तो भी इसके काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं। विटामिन ई के कैप्सूल्स में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिसकी वजह से आपकी स्किन को डैमेज होने से बचाएंगे। नाउ मैंने इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अच्छे से तीनों चीज़ें एक दूसरे में कंबाइन हो जाएंगी और ये एक मॉइस्चराइज़र जेल की तरह बन जाएगा। अब मैं इसको अपने फेस पर अप्लाई करूँगी। नाउ मैं अब इन तीनों चीज़ों का जो ये मैंने मिक्सचर बनाया है इसको अपने फेस पे जेंटली लगाकर लाइट हैंडेड मसाज करूँगी, सो that ये मेरी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। सो, यहाँ ये जो सीरम रेडी हुआ है इसमें जो rice water ऐड किया है, rice water बेसिकली मेरी स्किन के डैमेज को कम करेगा एंड मेरी स्किन को रिंकल फ्री बनाएगा। एलोवेरा जो मैंने यहाँ पर ऐड किया है वो हेल्प करेगा मेरे स्किन में मॉइस्चर लॉक करने में, क्योंकि इसमें होती है anti inflammatory properties. Now third जो चीज़ मैंने इसमें ऐड करी है दैट इज़ विटामिन ई के कैप्सूल। ये मेरी स्किन को यूथफुल बनाने में हेल्प करेगा एंड मेरी स्किन को हाइड्रेट करेगा। सो, इन तीनों ही चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन बनकर रेडी हुआ है ये मेरे फेस पर glow लाने में भी हेल्प करेगा। सो, ये इजीली आप घर में भी बना सकते हैं और हर चीज़ ईज़िली आपको घर में भी अवेलेबल हो जाएंगी। नाउ फेस सीरम लगाने के बाद मैं थोड़ी सी अपनी फेशियल मसाज करूंगी सो दैट मेरी मसल्स टाइटन अप हो एंड इससे मेरे ब्लड का सर्कुलेशन भी इंक्रीज़ होगा। आप लोग भी डेली फाइव टू टेन मिनट्स अपने फेस की मसाज के लिए ज़रूर निकालें। तो आई होप आपके लिए आज की वीडियो काफ़ी यूज़फुल रहे। Rice water and rice powder दोनों ही बहुत यूज़फुल होते हैं हमारी स्किन के लिए और इनसे और भी face pack, face serum, face toner भी बनाए जाते हैं। आई विल ट्राई मैं अपनी और वीडियोस में कवर कर पाऊँ ये चीज़ें। सो, इस कंप्लीट प्रोसेस के बाद आपको भी अपनी स्किन में काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलेगा। सो, मिलते हैं फिर किसी और दिन किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए tata, bye bye, take care and as always धन्यवाद।